Assalamu alaikum dear student, I hope you are enjoying your holidays. Student, today our topic is place value of tens and ones. Before we jump to the topic, we should know about the numbers and how numbers are formed. Okay, तो आपको याद है कैसे बनते हैं number? Yes, numbers are formed with the help of digits. Okay, तो अब डिजिट्स क्या होते हैं? डिजिट्स क्या होते हैं? ये भी न्यूमरल्स ही होते हैं। कौन से न्यूमरल्स? Zero to nine. Zero to nine जो होते हैं ये हमारे डिजिट्स होते हैं। और कोई भी zero to nine means zero one two three up to nine, ठीक है। ऑल टोटल ये टेन होते हैं और होते कितने, कहाँ से होते हैं? Zero to nine. ओके, यही डिजिट मिलके आपके नंबर बनाते हैं। नंबर जैसे आपका रोल नंबर हो गया, ठीक है। अगर आपका क्लास में रोल नंबर वन है, टू है, थ्री है एंड सो ऑन, थर्टी है, ठीक है। तो थर्टी देखो, थर्टी की एग्जांपल लें तो यहाँ पे कितने डिजिट यूज़ हो रहे हैं? टू डिजिट यूज़ हो रहे हैं, थ्री और ज़ीरो, है ना। देखो हमने कहा डिजिट कहाँ से होते हैं? ज़ीरो टू नाइन। तो यहाँ पे हम थ्री को यूज़ कर रहे हैं और क्या यूज़ कर रहे हैं? ज़ीरो यूज़ कर रहे हैं, तो डिजिट का यूज़ हो गया। इसी तरह आप अपना मोबाइल नंबर उठा के देखो, वो भी क्या होते हैं? नंबर्स होता है। तो वो कैसे बनता है? वो भी इन्हीं डिजिट से बनता है। कोई भी बड़े से बड़ा नंबर हो या छोटे से छोटा, आपका रोल नंबर हो, आपका मोबाइल नंबर हो, आपका पिन कोड नंबर हो, आपका गाड़ी का नंबर हो, कोई भी नंबर हो, वो किससे बनता है? वो इन्हीं डिजिट से मिलके बनता है। ओके, अब आ जाते हैं वन डिजिट नंबर। अब वन डिजिट नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं? तो इस ये भी स्टार्ट होते हैं ज़ीरो टू नाइन। कहाँ से? Zero to nine. ओके, तो हम जब नंबर सिस्टम आगे अपनी हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, वहाँ हम दो कंसेप्ट पढ़ेंगे नंबर सिस्टम में, एक नेचुरल नंबर और एक पढ़ेंगे होल नंबर। तो अब आपका क्वेश्चन होगा ma'am smallest one digit number. अब मैंने कहा वन डिजिट नंबर है ज़ीरो टू नाइन, ठीक है। जब हम होल नंबर की बात करते हैं तो ज़ीरो टू नाइन की बात करते हैं, तो हमारा smallest one digit number zero आ जाता है। जब हम नेचुरल नंबर की बात करते हैं तो हम वन टू नाइन की बात करते हैं और हमारा one to so on, sorry nine नहीं, तो आपका जो नेचुरल नंबर में स्मॉलेस्ट वन डिजिट नंबर आ जाता है वन आ जाता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हो गई। अब आ जाओ आप अपने वन डिजिट नंबर पे। तो कौन से होते हैं हमारे वन डिजिट नंबर? हम होल नंबर के कॉन्टेक्स्ट में लेके चलेंगे ज़ीरो टू नाइन। जब हमने ज़ीरो टू नाइन लिया तो हमारा स्मॉलेस्ट वन डिजिट नंबर क्या हो गया? ज़ीरो हो गया। और लार्जेस्ट वन डिजिट नंबर कौन सा हो गया? नाइन हो गया, ठीक है। अब आ जाओ टू डिजिट नंबर पे। टू डिजिट क्या बन रहे? टू, तो टू होने चाहिए उसमें। तो कहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे? नाइन से। जैसे ही आगे काउंटिंग आप पढ़ोगे तो क्या हो जाएगा? टेन। क्या हो जाएगा? टेन। तो टेन हमारा क्या बन गया? देखो इसमें टू डिजिट है, वन टू, ठीक है, टू डिजिट है। तो ये हो गया हमारा two digit number. Two digit number हो गया कहाँ तक? नाइन्टी नाइन तक। ओके, नाइन्टी नाइन तक हमारा ये क्या हो गया? टू डिजिट नंबर हो गया, ठीक है। अब नाइन्टी नाइन तक क्यों हुआ मैम, हंड्रेड क्यों नहीं हुआ? Let me write here hundred.
तो हंड्रेड मैंने जब लिखा तो हंड्रेड में कितने डिजिट हैं, वन टू थ्री, कितने डिजिट हो गए, थ्री डिजिट। तो यहाँ से आगे जो भी होगा वो थ्री डिजिट होगा। हमने किस में पढ़ना है, हमने पढ़ना है टू डिजिट नंबर। ओके, तो टू डिजिट नंबर में हमें पता चल गया कि स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर क्या है, टेन है, और लार्जेस्ट टू डिजिट नंबर क्या है, नाइन्टी नाइन है। ओके, नाउ अब पहले हम अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। तो हमने यहाँ पे लिया हुआ है place value of tens and ones. Tens और वंस पे जाने के पहले हम पढ़ेंगे place value के बारे में। तो place value क्या रिप्रेजेंट करता है, position of a digit. Means अगर मैंने लिखा टेन, टेन में ज़ीरो की क्या पोजीशन है, वन की क्या पोजीशन है, ये हमें पता चलता है हमारे किस कॉन्सेप्ट से हम पता करते हैं, किसकी हेल्प से, place value चार्ट की हेल्प से, place value चार्ट की हेल्प से। ठीक है, अब place value चार्ट में क्या देखते हैं, हम एक चार्ट बनाते हैं, उसमें उसको डिवाइड कर देते हैं कुछ रूम्स में और फिर हम उसमें कुछ पोजीशन देते हैं। पोजीशन कहाँ से देते हैं, from right to left. Okay, ये आपकी राइट साइड है और ये आपकी लेफ्ट साइड है, इस तरफ पोजीशन देते हैं। तो पहली पोजीशन पे क्या आ जाता है, सबसे छोटा वंस, सेकंड पोजीशन पे क्या आ जाता है tens, means T E N S. तो हमने उसको किससे रिप्रेजेंट किया, टी से, वंस के लिए ओ, तो आगे आता है हंड्रेड। तो हम हंड्रेड वाला नहीं लेंगे, हम सिर्फ place value चार्ट लेंगे टू डिजिट के कॉन्टेक्स्ट में। तो हमने देखा कि place value चार्ट में हम दो रूम्स बनाते हैं और रूम्स को डिवाइड करते हैं वंस और टेंस में। अब देखो, अब मैं एक एग्जांपल लेती हूँ <clears throat> थर्टी सिक्स, ठीक है। अब इसमें कौन कौन से डिजिट हैं, three and six, two digit हैं, three and six two digit है ना, थ्री अपने आप में एक डिजिट है, सिक्स भी एक डिजिट है, तो दो डिजिट मिलके हमारा टू डिजिट नंबर बना, वो क्या था, थर्टी सिक्स। अब इस थर्टी सिक्स को ज़रा place value चार्ट में अकॉर्डिंग टू their position, अब देखो कैसे हमने कहा हम जाते हैं राइट टू लेफ्ट, तो राइट पे यहाँ पे कौन सा डिजिट है, राइट पे, राइट पे हमारा है सिक्स, कौन सा डिजिट है, सिक्स है, तो सिक्स कहाँ आ जाएगा, वंस प्लेस पे। और लेफ्ट पे उसके आगे कौन सा है, थ्री, तो थ्री कहाँ आ जाएगा, टेंस प्लेस पे, तो ये हो गया थर्टी सिक्स। आप ज़रा देखो सिक्स जो है वो कौन सी प्लेस पे है, सिक्स वंस प्लेस पे है, तो सिक्स जो है वो वंस है, वंस प्लेस पे है, और थ्री जो है वो कौन सी प्लेस पे है, टेंस पे, तो कितना बन गया, three tens, three tens, six ones three tens. अब थ्री टेंस किसके इक्वल होता है, थर्टी के इक्वल, ठीक है। और सिक्स वन कितना होता है, सिक्स ही होता है, थर्टी प्लस सिक्स तो हमारा हो गया थर्टी सिक्स, जो हमारा टू डिजिट नंबर है। I hope कि आपको ये टॉप समझ आया होगा। नाउ एक और मैं ले लेती हूँ, जैसे कोई टू डिजिट कोई टू डिजिट ले लेती हूँ, फोर एंड ज़ीरो, और मैं आपसे इससे कहती हूँ कि makes two digit number with these digits. ठीक है, ये डिजिट्स हैं, अभी तो ये डिजिट हैं, फोर है ज़ीरो है, डिजिट है, अभी कोई नंबर नहीं बना है। तो मैं कह रही हूँ कि इन डिजिट्स को आप यूज़ करो और बनाओ नंबर्स। तो पहले आप लिखोगे फोर ज़ीरो फोर्टी, ये टू डिजिट नंबर है, मैंने आपसे कहा है कि आप टू डिजिट नंबर रखो। अगर आप ज़ीरो फोर लिखते हो तो ये एक वन डिजिट नंबर है। क्यों? क्योंकि अब आप प्लेस वैल्यू चार्ट का यूज़ करो। प्लेस वैल्यू चार्ट में वंस टेंस, कहाँ से नंबर को प्लेस करना है? फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। ज़रा राइट पे कौन सा नंबर है? फोर, तो करो ज़रा फोर को प्लेस, फोर कहाँ पे आ गया? वंस प्लेस पे। ज़रा करो ज़ीरो को place, zero tens, zero tens का मतलब क्या हो गया? ज़ीरो ज़ीरो हो गया ना, इट मीन्स ये क्या है? ये ज़ीरो है और फोर वंस, इट मीन्स ये एक वन डिजिट नंबर है क्योंकि इसकी टेन प्लेस पे ज़ीरो है। ठीक है, अगर ये वन ज़ीरो फोर होता तो ये एक वन हंड्रेड फोर होता, तब ये एक थ्री डिजिट नंबर होता। मीन्स अब आप देखो, अगर आपकी लेफ्ट साइड पे सिर्फ सिंगल ज़ीरो डिजिट है और राइट साइड पे फोर है तो आपका वो एक वन डिजिट नंबर है। वही हमने ज़ीरो फोर को यूज़ किया, जब हमने ज़ीरो को राइट पे रखा और फोर को लेफ्ट पे रखा तो हमारा एक नंबर बना जो कि टू डिजिट नंबर था। ठीक है, तो इसको और क्या यूज़ कर सकते हैं हम, फोर को रिपीट लिख सकते हैं टू टाइम, फोर्टी फोर, ये भी एक टू डिजिट नंबर है। आई होप कि आपको टू डिजिट नंबर्स और टेंस और वंस का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो मैं आपको वर्कशीट भी प्रोवाइड कर दूंगी when ever you get time. आपने वो अपनी नोटबुक पे लिखना है और कॉपी करना है और उसको प्लेस वैल्यू चार्ट के अकॉर्डिंग डिजिट्स को प्लेस करना है, like this tens and ones. ठीक है, थर्टी फोर, अब थर्टी फोर में वंस प्लेस पे क्या आएगा, अभी हमने सीखा फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, तो फोर। टेंस प्लेस पे क्या आएगा, थ्री। अब तो आपके लिए इजी हो जाएगा इस तरफ से करना भी। टेंस प्लेस पे क्या आएगा, सेवन, वंस प्लेस पे क्या आएगा, टू। इसी तरह आप ये करेंगे। और नेक्स्ट देखें एफ पार्ट, एफ पार्ट में क्या है, two tens three ones, two tens three ones, क्या बन जाएगा नंबर, ट्वेंटी थ्री। यहाँ देखो जीरो टेंस फोर वंस, क्या नंबर बनेगा, सिर्फ फोर बनेगा। ठीक है, single one digit number. I hope कि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। Enough for today, thank you, अल्लाह हाफिज़।